नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर रूपाली Jain और Ayurveda for Everyone में आपका स्वागत है। अगर आप सफ़ेद बालों को बिना किसी केमिकल के या हेयर कलर के नेचुरली काला करना चाहते हैं तो ये वीडियो खास आपके लिए है। अब देखिए, जब भी बाल सफ़ेद होते हैं तो आयुर्वेद में इसे पालित्य कहा जाता है, यानी जब शरीर में पित्त दोष बढ़ता है तो उस बढ़े हुए पित्त के कारण रक्त धातु भी दूषित होता है, यानी खून भी खराब होता है और बालों का सफ़ेद होना ये आमतौर पर दिखाई देता है। हमने इसके पहले भी शरीर में बढ़े इस पित्त दोष को कैसे कम करें, इसके लिए खान-पान आप कैसे रखें या कौन सी होम रेमेडीज आप ले सकते हैं, पंचकर्म में आप क्या कर सकते हैं, तो इस पर हमने ऑलरेडी डिटेल वीडियोस बनाए हुए हैं। इस वीडियो में हम एक नेचुरल Hairdye के बारे में जानेंगे जो बालों के लिए बहुत सेफ है। ये ना सिर्फ सफ़ेद बालों को काला बनाएगा बल्कि बालों की ओवरऑल जो हेल्थ है उसको इम्प्रूव करेगा, एज अ नेचुरल कंडीशनर काम करेगा, बालों को सॉफ्ट और शाइनी बनाएगा। तो बालों को नेचुरली काला बनाने के लिए हमें टू स्टेप प्रोसेस को फॉलो करना है। इसमें से जो फर्स्ट स्टेप है, इसमें आपने Heena यानी मेहंदी को अप्लाई करना है। संस्कृत में जो मेहंदी है इसे मदयंतिका कहा जाता है, इसे केश कहा गया है, यानी बालों के लिए बहुत अच्छी औषधि है। इसे रंजनी यानी बालों को रंगने वाली कहा हुआ है। दूसरे स्टेप में हमें Indigo Powder को अप्लाई करना है, तो इसे भी संस्कृत में नीलिनी कहा गया है। अब देखिए, काफ़ी लोग ये जो Heena और Indigo Powder है इनको साथ में मिक्स करके फिर उस पेस्ट को अप्लाई करते हैं, लेकिन आपने इस तरह से इनका मिक्सिंग नहीं करना है। थोड़ा सा पेशेंस रख के आपने ये टू स्टेप प्रोसेस को फॉलो करना है। ये प्रोसेस करते समय कुछ चीज़ों का आपने ध्यान रखना है ताकि आपको इसके बेस्ट रिजल्ट मिल सके। अगर आपने इसके पहले भी मेहंदी और Indigo Powder यूज़ किया है, लेकिन अगर आपको उसके पूरे रिजल्ट्स नहीं मिले हैं, सेटिस्फैक्शन नहीं हुआ है, तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिए, इन स्टेप्स को प्रॉपरली समझिए ताकि आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिल सके और ये नेचुरली बालों को काला बनाए, एक जैसे डार्क ब्राउन या ब्लैक कलर आपके बालों को आ जाए। तो इसलिए ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए, इन प्रोसेस को अच्छी तरह से समझिए। सबसे पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि हमने केमिकल डाई या हेयर कलर्स को यूज़ क्यों नहीं करना है। तो इसमें हार्मफुल केमिकल्स है जैसे कि अमोनिया है, पीपीडी है, जो बालों के लिए हार्मफुल है, ये बालों को डैमेज करते हैं, स्काल्प में इरिटेशन या हेयर फॉल को बढ़ाते हैं। दूसरा, जब आप लंबे समय तक इस तरह के हेयर कलर्स यूज़ करते हैं तो अभी जो आपके बाल काले हैं, यानी कुछ बाल सफ़ेद है कुछ काले हैं, तो जो बाल काले हैं उसको भी ये तेज़ी से सफ़ेद करने लगता है, क्योंकि बालों को रंग देने वाला जो मेलानिन पिगमेंट है उसको भी ये नष्ट करने लगता है। साथ ही में कुछ लोगों को इस केमिकल डाई के कारण एलर्जिक रिएक्शन भी होती है, तो त्वचा में खुजली होना है, जलन होना, इरिटेशन रहना, यहाँ तक कि सांस लेने में दिक्कत होना, इस तरह की समस्याएं भी दिखाई देती है। तो इससे खुद का बचाव करने के लिए जो नेचुरल Hairdye है ये बहुत अच्छा ऑप्शन है।
अब हम इस नेचुरल Hairdye के फर्स्ट स्टेप को देखते हैं। इसके लिए रात को आपने जो Heena पाउडर यानी जो मेहंदी पाउडर है, इसको गुनगुने पानी में भिगो के रखना है। मैंने यहाँ पे Attar Ayurveda की ये जो Heena पाउडर है ये यूज़ की है। ये पूरी तरह से प्योर और नेचुरल Heena है, इसमें कोई भी केमिकल्स या पेस्टिसाइड्स नहीं है और ये बहुत अच्छी यानी फाइन क्वालिटी पाउडर है। साथ ही में ये राजस्थानी Heena है। अब देखिए, राजस्थानी Heena सबसे अच्छी मेहंदी मानी जाती है। ये एक बेस्ट ग्रेड Heena है, क्योंकि अगर आपको इस मेहंदी के भी पूरे रिजल्ट्स मिलने हैं तो इसका भी अच्छी क्वालिटी का होना बहुत ज़रूरी है। एक लोहे के बर्तन या लोहे की छोटी सी कढ़ाई में आपने ये Heena लीव्स पाउडर लेना है। अब देखिए, लोहे का बर्तन कंपलसरी नहीं है, आप स्टील की कटोरी या ग्लास का बर्तन भी यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ जब आप लोहे के बर्तन में इसको भिगोते हैं तो इसका कलर और अच्छा आ जाता है। आपके बालों की लेंथ अगर ज़्यादा है तो आपको इसकी ज़्यादा क्वांटिटी लगेगी, तो चार पाँच चम्मच या उससे भी ज़्यादा आप ये Heena पाउडर ले सकते हैं। इसको आपने गुनगुने पानी से भिगोना है, इसको प्रॉपरली मिक्स करें, इसकी एक थिक पेस्ट आपने बनानी है। कुछ लोग पानी के जगह पे जो चाय पत्ती को उबाल के लिया हुआ पानी है वो भी यूज़ करते हैं, तो उस तरह से भी आप कर सकते हैं। अब इस मिश्रण को रात भर हमने इसे रखना है या कम से कम आपने तीन चार घंटे तो भी इसको ज़रूर रखना है। इसको प्रॉपरली प्लेट से ढक के आपने रखना है। आयुर्वेद में मेहंदी या Heena को मदयंतिका कहा जाता है, तो इसमें कहा गया है मदयंती लघु रुक्षा कषाया तिक्त शीतला। लघु रुक्षा, रुक्षा यानी ये रुखापन लाती है, तो बालों को ये ड्राई करती है। जिनकी वात प्रकृति है, जिनके बाल ऑलरेडी ज़्यादा ड्राई है, उनमें तो ये रूखापन और भी ज़्यादा दिखता है। तो ये जो भिगो के रखी हुई जो मेहंदी की पेस्ट है, इसमें आप एक चम्मच तेल डाल सकते हैं। फिर चाहे वो तिल का तेल हो, नारियल का तेल हो या तो भृंगराज तेल हो, इससे आपके बाल ड्राई नहीं होंगे। अब यहाँ पर एक सावधानी आपने लेनी है कि मेहंदी अप्लाई करते समय हमेशा धुले हुए बालों पर, यानी जिस पे आपने ऑयल नहीं लगाया है उसके ऊपर आपने मेहंदी को अप्लाई करना है। लेकिन मेहंदी की जो पेस्ट है इसमें आप अगर ऑयल मिलाते हैं तो आपके बाल उसके बाद ड्राई नहीं होंगे। जिनके बाल ऑयली है तो वो इस मेहंदी के पेस्ट में ये ऑयल ना मिलाए। अब ये जो पेस्ट आपने लगाना है इससे बालों को प्रॉपरली कवर करना है ताकि सारे सफ़ेद बाल अच्छी तरह से कवर हो जाए। इसको आपने शॉवर कैप से इसको ढक के रखना है या तो सिर्फ एक कोई पॉलीथीन बैग भी आप कवर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर ये बाल ड्राई हो जाते हैं तो बाल ज़्यादा टूटेंगे, ज़्यादा हेयर फॉल आपको दिखाई देगा, तो इसलिए भी ये प्रिकॉशन आपने ज़रूर लेनी है। इस मेहंदी की पेस्ट को अपने बालों में दो से ढाई घंटा रखना है। उसके बाद सिर्फ पानी से इससे अच्छी तरह से धो लेना है, आपने तब शैम्पू नहीं करना है, तो सिर्फ पानी से धो के इसको अच्छी तरह से सुखाना है। मेहंदी के बाद बालों में लाल या ब्राउन कलर आ जाता है और बालों में बहुत अच्छी शाइन भी आ जाती है। अब देखिए, आयुर्वेद में मेहंदी को दाह शमन करने वाली बताया हुआ है, यानी अगर आपको स्काल्प में बहुत ज़्यादा जलन होती है, इरिटेशन रहता है, तो वो मेहंदी के एप्लीकेशन से कम हो जाएगी। बहुत सारी स्किन डिसीजेस में आयुर्वेद में मेहंदी का यूज़ करने के लिए बताया हुआ है।
चलिए अब हम इस नेचुरल Hairdye के सेकंड स्टेप को देखते हैं। तो सेकंड स्टेप है Indigo Powder की पेस्ट को आपने अप्लाई करना है। अगर आप मेहंदी लगाए हुए बालों में 24 या 48 घंटे के बाद ये Indigo Powder लगाते हैं तो आपको इसके और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि तब तक मेहंदी का रंग आपके बालों में पूरी तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पे एक प्रिकॉशन आपने लेनी है कि जितनी क्वांटिटी में आपने मेहंदी का पाउडर लिया है उतनी ही या उससे थोड़ा सा ज़्यादा आपने ये Indigo Powder लेना है। इसको आप एक ग्लास के बर्तन में लें और इसमें आपने थोड़ा गुनगुना पानी मिलाते हुए इसको प्रॉपरली मिक्स करना है। इसका एक थिक पेस्ट आपने बनाना है। यहाँ पर मैंने Attar Ayurveda का ही जो Indigo Powder है वो यूज़ किया है, क्योंकि ये भी प्योर और नेचुरल है। इसमें अमोनिया या पीपीडी जैसे कोई भी हार्मफुल केमिकल्स नहीं है, ना तो इसमें कोई पेस्टिसाइड्स या प्रिजर्वेटिव है। और सबसे खास बात कि ये सभी तरह के बालों के लिए सूटेबल है। Attar Ayurveda का जो Heena पाउडर और Indigo Powder है, इन दोनों की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप चाहे तो इन्हें ऑर्डर कर सकते हैं। अब ये जो Indigo Powder की पेस्ट हमने बनाई है, इसको प्रॉपरली कवर करके रखना है। अगर आप इस तरह से कवर नहीं करते तो एयर कॉन्टैक्ट से ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाती है। इसको आपने सिर्फ 5 से 10 मिनट रखना है और उसके बाद आपने प्रॉपरली इसको बालों में अप्लाई करना है। प्रिफर करें कि आप ब्रश से इसे अप्लाई करें। मेहंदी लगाए हुए पूरे बालों को आपने इससे अच्छी तरह से कवर करना है ताकि इसका पूरा जो रंग है वो बालों में आ सके, बाल पूरी तरह से काले बन सके। इस Indigo Powder की पेस्ट को बालों में लगाने के बाद तुरंत आपने शावर कैप पहनना है। अगर शावर कैप नहीं है तो आप पॉलीथीन भी पहन सकते हैं, क्योंकि अगर आप इस तरह से नहीं पहनते तो ये भी बहुत ड्राई हो जाती है और फिर बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे, बाल टूटेंगे। तो ये प्रिकॉशन भी आपने ज़रूर लेनी है। इसको भी आपने 2 घंटा रखना है और उसके बाद नॉर्मल पानी से आपने इसको वॉश करना है, आपने शैम्पू नहीं करना है। अगर आप उस समय पे बालों को शैम्पू करते हैं तो इससे इसका कलर अच्छे से नहीं आएगा और आपको पूरा इसका रिजल्ट भी नहीं मिलेगा। Indigo पेस्ट एप्लीकेशन के बाद कम से कम 2 दिन बाद आपने शैम्पू करना है और जिस दिन आपको शैम्पू करना है उसके पहले दिन रात को आपने बालों में जेंटली ऑयल मसाज करना है। इसके लिए तिल का तेल, नारियल का तेल या तो सरसों का तेल या भृंगराज या महाभृंगराज तेल, इसमें से कोई भी ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तेल की अच्छे से मालिश अपने बालों में करनी है, इसको ओवरनाइट रहने देना है और फिर दूसरे दिन अपने बालों को वॉश करना है। शैम्पू के जगह पे अगर आप शिकाकाई, रीठा, संतरे की छाल या आंवला पाउडर है, इनको पानी में उबाल के इस पानी से अगर आप बालों को धोते हैं तो आपको इसके और अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अब ये जो 2 स्टेप प्रोसेस है इसको आपने कितनी बार यूज़ करना है तो ये डिपेंड करता है कि आपके कितने बाल सफ़ेद है या आपके बालों की ग्रोथ कैसी है। हो सकता है शुरुआत में आपको इसको जल्दी जल्दी करना पड़े तो 15 दिन में एक बार भी आप ये 2 स्टेप प्रोसेस कर सकते हैं। बाद में बालों को अच्छे से एक नेचुरल ब्लैक कलर आते जाएगा और फिर आपको इतनी जल्दी करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी।
फिर आप आवश्यकता के अनुसार इसको टचअप कर सकते हैं, तो आपका जो इतने एफर्ट्स है वो भी कम होते जाएंगे। इस तरह से आज के वीडियो में हमने एक नेचुरल Hairdye के बारे में पूरी जानकारी ली है। आप भी इसे यूज़ करके ज़रूर देखिए। इसमें बताई हुई सभी स्टेप्स को, सभी प्रिकॉशंस को भी आप ज़रूर फॉलो कीजिए ताकि आपको इसका बेस्ट रिजल्ट मिले। इसे अप्लाई करने के बाद आपको कैसे लगा ये हमें भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी ज़रूर कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आयुर्वेद को अपनाइए, स्वस्थ रहिए। नमस्ते।